Good morning student. Today we will discuss market around us class 7 chapter 5th. Okay, तो class सेवन का ये चैप्टर फिफ्थ है और इसका ये पार्ट सेकंड है। पार्ट फ़र्स्ट हमने इसको अपलोड कर दिया था, ठीक है, लगभग यहाँ तक हो चुका था। और वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिए, वीडियो को पूरा देखिए और जो भी वर्ड नहीं समझ आते हैं तो उनको आप कमेंट सेक्शन में बताइए और कुछ हिंदी वर्ड्स भी बताते जा रही हूँ तो उसे आप राइट करते जाइए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Factor which affect people's access to market. वो क्या फैक्ट हैं, फैक्टर्स हैं which affect people access to the market, जिससे लोग क्या हो मार्केट के पास पहुँचे या मार्केट की जो एक्सेसिंग है, पहुँच है, उनके उनके लिए बेनिफिशियल हो, ऐसी क्या चीज़ें हो कि मार्केट जाना पसंद करें, है ना। मार्केट में ऐसा क्या होना चाहिए, तो देख लीजिए। People's access to market depend upon many factors. बहुत सारे फैक्टर हैं जिससे लोग मार्केट जाएं। The the chief among them are however the following. बहुत सारी मेन चीज़ें होती हैं जो कई प्रकार की होती हैं जिसकी वजह से लोग मार्केट में जाना पसंद करते हैं। अगर मार्केट में लोगों की ज़रूरतों का सामान नहीं मिलेगा तो फिर वो मार्केट क्यों जाएंगे। तो इसके लिए बहुत सारे फैक्टर हैं। तो फर्स्ट फैक्टर क्या हो गया, ये हमारा अवेलेबिलिटी ऑफ थिंग्स, मतलब वो चीज़ें जो हमको ज़रूरत है, जिसकी ज़रूरत है, वो हमें वहाँ पे अवेलेबल हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं। The availability of different thing is the factor which affect people access to the market. बहुत सारी चीज़ें हैं जो अगर वो मार्केट में मिल रही हैं तो लोग वहाँ पे जाना पसंद करते हैं। If different things of daily use, fruits, vegetable, groceries, milk, butter, drink, bread E T C are not available in a particular market, nobody would to go to such market. अगर डेली की ज़रूरतों की चीज़ें अगर हमको मार्केट में नहीं मिलती हैं तो लोग क्या है वहाँ जाना पसंद नहीं करते, क्योंकि डेली रूटीन की चीज़ें हैं, fruits, vegetables, groceries, milk, butter, drink, bread, है ना, ये तो डेली ज़रूरतें हैं। तो अगर ये मार्केट में हमको अवेलेबल नहीं होती हैं तो लोग जाना वहाँ पे पसंद नहीं करेंगे। There should be a chemist shop. वहाँ ज़रूरी है कि वहाँ एक मेडिकल शॉप होनी चाहिए। केमिस्ट का मतलब होता है दवाइयों की दुकान। A grocery, a stationery, a doctor clinic, एक क्लिनिक भी होना चाहिए। अगर कोई बीमार हो गया तो वहाँ पे नियरली जा कर के और अपना इलाज जो है वहाँ ट्रीटमेंट करवा सके। अ स्वीट सेलर्स, मिठाइयों की दुकान तो होनी चाहिए, बिकॉज क्या होता है हर ओकेजन में स्वीट्स की ज़रूरत पड़ती है। A cloth merchant and tailor shop. Cloth merchant यानी क्या होता है ना, वहाँ कपड़े के व्यापारी, मार्चेंट का मतलब क्या होता है व्यापारी, तो वहाँ कपड़ों के व्यापारी भी होना चाहिए। और टेलर शॉप, और एक टेलर की दुकान भी होनी चाहिए, बिकॉज कपड़े स्टिच कराने के लिए। If there is a post office, a police station and, तो अगर वहाँ पे क्या है, अगर वहाँ पोस्ट ऑफिस वगैरह हैं, पुलिस स्टेशन वगैरह हैं, तो ये हॉस्पिटल, अगर हॉस्पिटल वगैरह है, there will be an added attraction. क्या होता है कि अगर ये सारी चीज़ें अवेलेबल है तो ये एक एक्स्ट्रा एडेड एक्सट्रैक्शन का काम करता है, ठीक है ना। वहाँ पे क्या होता है, एक एक्स्ट्रा चीज़ मिल रही है वहाँ पे बेनिफिट, तो लोग वहाँ पे जाना पसंद करते हैं। दूसरा क्या है, कन्वीनियंस। कन्वीनियंस कैसा होना चाहिए वहाँ पे, सॉरी, कन्वीनियंस कैसा होना चाहिए? Then such a market should be quite nearby so that the customer so be quite nearby so that the customer go there at their convenience. अगर क्या है मार्केट पास में है और इजीली है कस्टमर उनको सारी चीज़ें अवेलेबल हो जा रही है तो वो उनके लिए कन्वीनियंस होता है, सुविधाजनक। कन्वीनियंस का मतलब क्या हो गया? सुविधाजनक होता है। It is a far off there are convenience. अगर वो बहुत ज़्यादा दूर नहीं है उनसे तो भी अच्छा है कि पास में है, कभी कोई ज़रूरत हुई तो हम आराम से जा सकते हैं। If it is far off people would avoid going to such a market. अगर ये बहुत ज़्यादा दूर होता है तो लोग वहाँ उस मार्केट पे जाना अवॉइड करते हैं, है ना। People will not like to live in such a colony where no market exist in exist quite far off. लोग ऐसी जगह पे जाना पसंद नहीं करते हैं और वहाँ पे रहना भी पसंद नहीं करते हैं जहाँ आसपास में क्या हो, मार्केट ना हो। नेक्स्ट है, आप ही बताइए अगर आपके आसपास मार्केट नहीं होगा तो क्या आप ऐसे एरिया में रहना पसंद करेंगे? वहाँ के जो लोकल शॉपर्स हैं ना वो अपना क्या होगा, प्राइस बढ़ा देंगे हर चीज़ का। नेक्स्ट इसके बाद देख लीजिए क्या है, quality. Almost the customer prefer to buy things of good quality. If any market has to flourish it must maintain it standard and provide things of good quality to the customer. क्या होता है कि कस्टमर को क्या एक अच्छी क्वालिटी का सामान चाहिए और अगर मार्केट में अच्छी क्वालिटी का सामान नहीं होता है, क्वालिटी नहीं मिलता है तो कस्टमर वहाँ पे जाना पसंद नहीं करते हैं, लेना पसंद नहीं करते हैं। फिर उसके लिए वो डिस्टेंस मेंटेन कर लेंगे तो कर लेंगे, दूर चले जाएँगे तो चले जाएँगे, पर ऐसी चीज़ें लेना पसंद नहीं करते हैं। People would not compromise with any shopkeeper who supply good inferior quality to them, as such thing can play havoc with their health as well as well-being of their families, especially their children's. क्या होता है कि कस्टमर जो होते हैं ना कभी भी ऐसी चीज़ें लेना पसंद नहीं करते और शॉपकीपर्स को ऐसी चीज़ें सप्लाई भी नहीं करनी चाहिए जिनकी क्या है क्वालिटी अच्छी ना हो। क्यों? क्योंकि वो पूरा हैवक का मतलब क्या होता है, हैवक का मतलब क्या होता है, नष्ट हो जाना, ठीक है। तो लोगों की सेहत ख़राब होगी, ख़राब होगी, नष्ट होगी, तो लोग अपने हेल्थ के लिए, अपनी फैमिली की हेल्थ के अगेंस्ट नहीं जाते हैं, स्पेशली क्या अपने बच्चों की हेल्थ के अगेंस्ट नहीं जाएँगे। वो ऐसा कोई भी सामान नहीं खरीदेंगे जो क्या क्वालिटी वाइज अच्छा ना हो। नेक्स्ट है credit. There are some people who can buy thing by paying cash. क्या होता है कि कुछ लोग, जो लोग होते हैं ना, can buy thing by paying cash, जिनके पास कैश नहीं होता ना, कभी-कभी पॉकेट में कैश नहीं है हमारे पास, तो but certainly a majority of people, लेकिन आज की जनरेशन में क्या है, बहुत सारा ऐसे पीपल है, मेजोरिटी है, बहुमत है ऐसे लोगों का जिनके पास क्या होता है, specially the service class people who buy things on credit and pay amount the next month. क्या होता है, वो क्रेडिट पे ले लेते हैं। क्रेडिट का मतलब क्या हो गया, उधार, ठीक है ना, उधार पे वो ले लेते हैं और नेक्स्ट मंथ जब उनकी सैलरी आती है तो फिर वो पेमेंट करते हैं। ऐसा बहुत बड़ा क्राइटेरिया है लोगों का, ठीक है, तो इसलिए वो क्रेडिट कार्ड का यूज़ करते हैं। When they get their pay, ठीक है ना, तो नेक्स्ट मंथ वो क्या करते हैं, पे करते हैं। Credit facility would certainly add to the popularity of the market. जो क्रेडिट फैसिलिटी होती है ना, उधार वगैरह की फैसिलिटी होती है, तो वो वो क्या होती है, मार्केट में पॉपुलर है, because क्या होता है, जो कस्टमर है वो कंटिन्यू बने रहते हैं, ठीक है।
फाइव नंबर देख लीजिए यहाँ पे इनकम साइकिल क्या है। इनकम साइकिल मतलब कहाँ से इनकम आ रही है, पैसे आ रहे हैं, कैसे चल रहा है cycle. The best retail shopkeeper is one who keeping in mind the economic standard of his customer. तो अच्छा रिटेल शॉपकीपर कौन है? अच्छा रिटेल शॉपकीपर वो होता है जिसको पता होता है कि उसके जो कस्टमर है, उसके पास जो ग्राहक आ रहे हैं, उसकी इकोनॉमिक कंडीशन कैसी है, उसकी मतलब उसके पास पैसे कम है या ज़्यादा है, तो उसके हिसाब से सामान का, सामान को स्टोर करना, स्टोरेज करना। Maintain his stock different active articles, अलग अलग चीज़ों से सामान को रखना, अलग अलग चीज़ें अपनी दुकान में रखना कि जिस टाइप के उनके पास कस्टमर आ रहे हैं। A pair of shoe can be had for R S two hundred और R S three hundred and another can be had a rupees one thousand. क्या होता है, अगर एक जूते की जोड़ी दो सौ में आ रही है, तीन सौ में आ रही है, तो वो एक हज़ार में भी आ रही है और उससे ज़्यादा की भी आ रही है। Likewise, the price of a shirt, a pajama, pant or coat can vary different between a low, medium to high price. क्या होता है, इसी तरह से जो कपड़े होते हैं ना, क्लॉथ्स होते हैं हमारे, shirt, pyjama, pant and coat जो होते हैं, ये सारी चीज़ें ये मीडियम टू हाई प्राइस में हो सकते हैं ताकि हर तरह के लोग उसको ले सकें। It is the shopkeeper who had to judge to which type of customer he has to cater and maintain his stock accordingly. Cater का मतलब होता है, कैटर का मतलब होता है लाना, वहाँ पे संभालना या पूरा करना, ठीक है। तो ये शॉपकीपर को पता होना चाहिए कि किस टाइप के कस्टमर उसके पास आ रहे हैं, तो उस हिसाब से वो अपना स्टॉक पूरा रखे वहाँ पे, ताकि कोई भी कस्टमर वापस लौट करके ना जाए। He should keep in mind that he he has to cater to customer all types, so he should keep all variety of thing both cheap and costly, ठीक है ना। तो कस्टमर की रिक्वायरमेंट को पूरा करना तो शॉपकीपर का काम है ना, कि उनके दुकान में जब हम जाएं कहीं पे तो हमारी ज़रूरत का सामान हमको मिल मिले। तो ये सारी चीज़ें जो हमारा शॉपकीपर है उनको ध्यान में रखना चाहिए कि उनको अपने दुकान में महंगी चीज़ें तो रखनी ही चाहिए और सस्ती चीज़ें भी रखनी चाहिए, ताकि हर तरह के लोगों की ज़रूरतों को पूरा किया जाए, किया जा सके, ठीक है। नेक्स्ट है, लास्ट है हमारा प्राइस। तो प्राइस भी ज़रूरी है भाई। Then the price of things available in the market should be quite genius genuine. जो प्राइस होता है ना सामान का, जो भी हम ले रहे हैं, तो उसका जेन्युइन होना चाहिए, मतलब एक मतलब होना चाहिए कि अधिक नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा अधिक नहीं होना चाहिए और बहुत लो भी नहीं होना चाहिए। अदरवाइज लोग कहते हैं कि इतना लो क्वालिटी का सामान कैसे मिल रहा है, लोग लेना भी पसंद नहीं करते, है ना। No, uh, no customer would buy things from such a shopkeeper who charge high price. If any retail shopkeeper has to survive, he should sorry survive he, he should not only supply genuine or quality good but he should charge a, a reasonable price. ठीक है ना। क्या होता है कि क्वालिटी वाइज और जो सामान की क्वालिटी है ना और जो मार्केट में उसकी सप्लाई है उसके हिसाब से प्राइस जो है रीज़नेबल होना चाहिए, मतलब कि सामान में प्राइस जो होता है एक्स्ट्रा नहीं लगना चाहिए कि ये तो बहुत हाई है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए होल सेलर एंड रिटेलर्स क्या होते हैं। होल सेलर्स और रिटेलर्स मार्केट में क्या होते हैं, टू टाइप्स के जो है शॉपकीपर्स होते हैं तो एक होलसेलर होते हैं और एक रिटेलर्स होते हैं। तो होलसेलर्स क्या होते हैं और रिटेलर्स क्या होते हैं, ठीक है, इनको डिफरेंस क्लियर कर लेते हैं इनको भी। Once goods and service are product one once good and service are produced एक बार जब सामान जो है ना गुड्स का मतलब होता है सामान लगेज है ना सर्विस और जब एक बार बना लिया जाता है प्रोड्यूस कर लिया जाता है there is a consumer in different way तो वो सामान क्या होता है प्रोड्यूसर जब प्रोड्यूस कर लेते हैं तो क्या करते हैं वो डिफरेंट तरीके से अलग अलग तरीके से कंज्यूमर कंज्यूमर कौन हो गया? उपभोक्ता, जो इन चीज़ों को यूटिलाइज कर रहे हैं, यानी कि हम। तो उनके पास पहुंचाना उनका नेक्स्ट काम होता है। Some sold directly to the consumer कुछ क्या होते हैं डायरेक्ट सोल्ड कर देते हैं कंज्यूमर को, जैसे कोई कोई लोग होते हैं ना, खेतों से डायरेक्ट सब्जियाँ ले लेते हैं, है ना, फैक्ट्री से जा कर के जहाँ पे बन रहा हो वहीं से सामान ले लिए, तो ये क्या हो गया, डायरेक्ट सप्लाई हो गया। Through door to door selling for the most good and service क्या कभी कभी क्या करते हैं वो लोग, डोर टू डोर जाते हैं, है ना, गाँव वगैरह में आपने देखा होगा कि सब्जियाँ वगैरह दरवाजे पे दरवाजे ला करके वो सेल कर देते हैं, ठीक है। However, wholesale and retailers are are the main link between the producer and consumer. तो क्या होता है, किस प्रकार से जो है होलसेलर जो होते हैं और रिटेलर्स होते हैं, तो होलसेलर और रिटेलर्स के बीच में प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर के बीच में क्या कनेक्शन होता है, तो क्या कनेक्शन होता है इसको आइए अंडरस्टैंड कर लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक से। होलसेलर मार्केट क्या होता है, होलसेल मार्केट क्या होते हैं, a wholesale market is a place where produce producer bring their goods to be sold. Wholesale market क्या होता है, जहाँ पे प्रोड्यूसर यानी कि अगर हमने सामान प्रोड्यूस किया, जैसे किसान हो गए ना, अपना ढेर सारा सामान जो गेहूँ चावल उन्होंने उगाया, तो कहाँ जाएँगे वो, होलसेल मार्केट में जाएँगे और वहाँ पे इकट्ठा वो अपना सामान सेल कर देते हैं, ठीक है। This can be anything from electrical good to vegetable, ठीक है, ये इलेक्ट्रिकल भी हो सकते हैं, सामान भी हो सकते हैं और वेजिटेबल्स मतलब इलेक्ट्रिकल सामान से लेकर के वेजिटेबल, सब्जियाँ, गेहूँ होना चाहिए, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। तो ये क्या होता है, इकट्ठा काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बेचा जाता है। Each producer has different wholesale market, her producer का एक अलग अलग होलसेल मार्केट हो सकता है, जैसे अनाज का अलग हो गया, कपड़े का अलग हो गया, है ना, सब्जियों का अलग हो गया। रिटेलर्स क्या होते हैं, retailer sell good in small lot of fix local location such as a shop. तो जो रिटेलर्स होते हैं वो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में सामान खरीदते हैं, ठीक है, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में सामान खरीदते हैं और इनकी एक लोकेशन होती है, एक जगह होती है जहाँ पे उनकी दुकान होती है और वहीं से सारे लोग आकर के और सामान अपनी ज़रूरत के हिसाब से जितना ज़रूरत होता है उतना लेकर के जाते हैं। Directly to the consumer there are shop from which most people buy thing to direct consumption. तो वहीं से क्या होती है, उनकी खपत होती है, डायरेक्ट जो लोगों को ज़रूरत होती है उसी दुकान में से आकर के ले जाते हैं। Retailer either buy the goods in bulk directly from the manufacturer और फ्रॉम द होलसेलर. ये जो होते हैं ना रिटेलर जो होते हैं, रिटेलर जो शॉप शॉपकीपर होते हैं ना, ये क्या करते हैं? <clears throat> या तो डायरेक्टली वो मैन्युफैक्चरर के पास से जाके ला लेते हैं या फिर होलसेलर के पास जाते हैं जिन जिसने मैन्युफैक्चरर से इकट्ठा सामान ले लिया है। They then sell the goods in smaller quantity और फिर उसको थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में उसको सेल करते हैं, बेचते हैं। To the ultimate consumer. Ultimate consumer का मतलब क्या है? जो उनके पास जो कस्टमर आते हैं उनके एरिया से, ठीक है, अगर वहीं पे एक शॉप है तो सारे लोग उसी शॉप से लेना पसंद करेंगे, ना कि वहाँ प्रोड्यूसर के पास जाएँगे। Retailer represent the end of the supply chain. और रिटेलर क्या करते हैं? लास्ट चेन होते हैं सप्लाई करने की, ठीक है ना, उसके बाद तो सीधे कंज्यूमर के पास आ जाता है सामान, है ना। Retailer often charge different amount to different type of consumers. और क्या होता है, रिटेलर्स ना उस किसी भी सामान को अलग अलग चार्ज कर सकते हैं अपने कस्टमर के हिसाब से। Some retailers allow bargaining in uh, other retailers outlet such as fixed price shop, the price is fixed and usually low, ठीक है। Some retailer give discount sale to attract customer और get rid of unwanted stock. ठीक है, क्या करते हैं, रिड का मतलब है खपत करना, ख़त्म करना, ठीक है ना। वो जो ढेर सारा उन्होंने सामान रखा हुआ अनवांटेड स्टॉक उनके पास है, तो उनको ख़त्म करने के लिए क्या करते हैं, कभी-कभी वो सेल भी लगा देते हैं, कभी-कभी सामान में वो छूट दे देते हैं कि इसके साथ ये फ्री मिल रहा है, है ना। तो ऐसा करके तो क्या होता है, कस्टमर अट्रैक्ट होते हैं और वो अपने सम, अपने सामान को जो उनके पास एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है और नहीं ख़त्म हो रहा है, तो उसके लिए वो क्या कर देते हैं, सेल लगा देते हैं और उसकी प्राइस को कम कर देते हैं। तो लोग अट्रैक्ट होते हैं और सामान को क्या करते हैं, बाई कर लेते हैं, खरीद लेते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ हमारा, ये तो आज का पार्ट यहीं पे फिनिश हुआ। नेक्स्ट पार्ट हम अगली वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। Thank you so much. Video like, video अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.